हे दोस्तों वेलकम बैक टू दो चटपट टोई टीवी आज की वीडियो में मैं अन्बोक्स करूंगा हाउ इंजन वर्क्स डियाईवाई आक्टिविटी किट इसके अंदर बहुत सारे पार्ट्स होते हैं और उनका प्राइस भी कम होता है इसका भी प्राइस काफी ज़्यादा कम है इसका प्राइस है सिर्फ 550 रुपीज आप अगर इसे खरीदना चाहते हो तो बाइ लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है मैंने वहाँ से जाकर आप चाहे तो इसे खरीद भी सकते हो तो चलो दोस्तों पहले मैं आपको बॉक्स दिखा देता हूँ उसके बाद में करेंगे इसके अन्बॉक्सिंग उसके बाद में हम बनाएंगे एक इंजन यहाँ पर लिखा है Do It Yourself Activity Kit for Students यहाँ पर लिखा है How Engine Works यहाँ पर भी सेम ही लिखा है पीछे भी दिखा देता हूँ मैं आपको यहाँ पर पढ़ सकते हो गई सब पॉस करके चाहे तो बहुत सारी चीज़ें लिखी हुए इंजन के बारे में इस तरह का इंजन बनाना होता है मैं इस किट को यूज करके यहाँ पर लिखा है कुटूल साइन्स एक्टिविटीज प्राइवेट लिमिटेड बुलकर लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे जिया है दोस्तों मैंने वहाँ से जाकर आप चाहे तो इसे खरीद भी सकते हो तो चलो बिनावक्त वेश्ट के फटा फट से सारी चीज़ें मैं आपको निकाल बुलकर वी टाइप इंजन के बारे में यहां पर सारी चीज़ें लिखी हुई है और यहां पर लिखा है इंड़स्ट्रिल रेवल्यूशन का बाया इंजन का वाट इस एन आटो मोबाइल और भी बहुत सारी चीज़ें लिखिए गाईज इंजन कितने प्रकार के होते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें गाईज जैसे कि आप पड़ सकते हो तो इसके अंदर ही देखके हमें इस तरह का एक इंजन बनाना होता है वीडियो लाश्ट तक जरूर से देखना गाईज सारा का सारा इंजन बना के मैं आपको चला के भी बताने वाला हूं इंजन किस तरह नचने आप लाश्ट काम करता है तो यह है इसकी यूजर गाइड देख सबते हो गाई इस कितने 20 जदादा चीजसें सके अंदर थैकान या बहुत सारे पार्ट से पार्ट जो फ्लस्टिक के बने हुए थैस्ती इस एंदर को निकाल के बता देता हूं यहां पे दो चोटे- इसे भी रखते हैं साइड में, यहां पर है एक स्क्रू ड्राइवर, बहुत यच्छी क्वालिटी का है, यह है फोम और इसके उपर लगा हुआ है टू साइड टेप, इसे भी रखते हैं, यहां पर एक पुली है, पिंक कलर वाली, और यह एक लकडी की शीट है, यहां पे कुछ rubber bands है और एक L टाइप का ब्राकेट है यहां पे देख सकते हो गाईस यह है एक battery holder और इसको यहां पे एक on-off वाला switch भी लगा हुआ है और यहां पे भी एक लकडी का piece है यह दो aluminum के rods है यहां पर भी एक motor है और देख सकते हो गाईस इतने बड़े-बड़े screws है इसको nut भी है और यहां पे है दोस्तों दो लकडी के sticks तो चलो दोस्तों आपको मैंने सारे के सारे parts बता दिये हैं अब फटा-फट से बनाते हैं हमारा engine पर फटाए करें बता दिये हैं यहां पर से बनाते हैं झाल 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 झाल